हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एस एम आई आई पे। और इस चैनल में हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas लेके आते हैं और आपको नए नए स्टॉक्स पे निवेश की राय भी देते हैं। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं L N T technology services limited की और इस कंपनी में कल बहुत ही बड़ा डाउन ट्रेंड है, 3.34% की करेक्शन आपको देखने को मिल गई है। और ये जो स्टॉक है फोर्टी नाइन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ पे क्लोज हुआ है ऑन ट्वेंटी अक्टूबर एट थ्री थर्टी पी एम। तो आ, आगे आने वाले टाइम में इस स्टॉक में किस तरह की ट्रेडिंग रहेगी, क्या इसमें तेज़ी बनेगी या करेक्शन आएगी, इस पे आज हम बात करेंगे और इस कंपनी के सारे फंडामेंटल भी जानेंगे। ये एक हमारे देश की मिड कैप आईटी कंपनी निकल कर आ रही है, बहुत ही अच्छी कंपनी है। इसके हम प्राइस का परफॉर्मेंस भी देखेंगे, पास्ट परफॉर्मेंस भी देखेंगे और इस कंपनी की फाइनेंशियल ग्रोथ भी चेक करेंगे। इसलिए एंड तक आप हमारे वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। सो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इस स्टॉक की पास्ट परफॉर्मेंस चेक कर लेते हैं। यदि फाइव डे का डाटा चेक करें तो यहाँ पे 6.44% के बढ़िया रिटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे। आप देख सकते हो ये जो स्टॉक है पहले बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड में दिख रहा था और इसका जो रेजिस्टेंस लेवल निकल कर आ रहा है दैट इज़ अराउंड 5300। तो 5300 के टारगेट को लगने के बाद इस स्टॉक में जो है करेक्शन देखने को मिली है और नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिला है। यदि इसकी पास्ट सपोर्ट लेवल देखें तो आप देख सकते हो इसका जो लोअर सपोर्ट लेवल निकल कर आ रहा है दैट इज़ अराउंड 4800। तो अब ये जो स्टॉक है थोड़ा ऊपर सपोर्ट बना चुका है, इसका सपोर्ट भी इंप्रूव हुआ है और पॉजिटिव ट्रेंड में दिख रहा है। यदि वन मंथ का चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पे भी 8.42% के पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिलेंगे और इसका जो लोअर सपोर्ट लेवल निकल कर आ रहा है दैट इज़ अराउंड 4600। तो ये जो स्टॉक है 4600 के बाद बहुत ही बढ़िया सपोर्ट बना चुका है। इसके बाद इसमें बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिला था और इसको जो रेजिस्टेंस लेवल मिली थी दैट वाज अराउंड 5100। तो उसके बाद इस स्टॉक में आपको करेक्शन चल रही है। यदि इसका सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पे 94.38% के रिटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे और बहुत ही शानदार पैटर्न यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये जो स्टॉक है कंटिन्यूसली लीनियरली पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव कर रहा है, कोई बड़ी करेक्शन भी इसमें नहीं देखने को मिलेगी। छोटी छोटी करेक्शन के बाद ये जो स्टॉक है कंटिन्यूसली पॉजिटिव ट्रेंड शो कर रहा है। आप यदि फाइव ईयर का डाटा देखें तो यहाँ पे 481% के मल्टी बैगर रिटर्न्स आपको देखने को मिल जाएंगे और क्लियरली इस स्टॉक में बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल रहा है। यदि इसका मैक्सिमम डाटा देखें तो 470% के अराउंड रिटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे।
तो अब हम आगे बढ़ेंगे और इस स्टॉक का थोड़ा और डिटेल में ANALYSIS करेंगे। पहले इसकी LATEST NEWS चेक कर लेते हैं। तो L and T technology services eyes 1 billion revenue by financial year 25 to hire 2000 freshers in the next 6 months. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी बड़ी न्यूज़ इस स्टॉक में निकल कर आ रही है। ये जो स्टॉक है बहुत ही बड़े टारगेट लेके चल रही है, बहुत ही बड़ा विजन लेके चल रही है और 2025 ईयर तक ये जो कंपनी है 1.5 बिलियन का रेवेन्यू टारगेट कर रही है और एक्सपेक्ट कर रही है। और इसके लिए ये जो कंपनी है नए फ्रेशर्स को रिक्रूटमेंट करने जा रही है, 2000 फ्रेशर्स को रिक्रूट करने जा रही है इन द नेक्स्ट 6 मंथ। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आ रही है। इसके साथ इस कंपनी का बिजनेस भी ग्रो होगा आने वाले टाइम में और पॉजिटिव ग्रोथ में देखने को मिलेगी। तो ये स्टॉक एक लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक है, क्योंकि हमने आपको दोनों ही स्टॉक्स बताए हैं, L and T twins in the IT sector, दोनों ही मिड कैप के स्टॉक हैं, बहुत ही अच्छे स्टॉक हैं, मल्टी बैगर स्टॉक है। तो L and T technology services जो है बहुत ही अच्छा काम कर रही है और बहुत ही अच्छा विजन लेके चल रही है। तो आइए अब हम इस स्टॉक के थोड़े और डिटेल जो है वो चेक कर लेते हैं, इसकी फाइनेंशियल ग्रोथ भी चेक कर लेते हैं कि इस कंपनी का जो पास्ट परफॉर्मेंस है फाइनेंशियल किस तरह की निकल कर आ रही है, क्योंकि किसी भी शेयर की प्राइस जो होती है उस कंपनी की फाइनेंशियल ग्रोथ के साथ लिंक होती है। क्योंकि यदि कोई भी कंपनी अच्छी फाइनेंशियल ग्रोथ शो करती है, अच्छे रिजल्ट्स पेश करती है, तो उस कंपनी की बिजनेस भी एक्सपेंड होता है और उस कंपनी के जो फंडामेंटल्स हैं वो भी आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेंगे। तो इस कंपनी पे भी हम इस कंपनी का रेवेन्यू का डाटा और इस कंपनी का जो, अ, नेट प्रॉफिट का डाटा है वो देखेंगे कि पास्ट, अ, कुछ ईयर्स में किस तरह चेंज हुआ है। पहले लास्ट 5 ईयर का डाटा ANALYSIS करेंगे, फिर इस कंपनी का जो है क्वार्टरली डाटा चेक करेंगे कि इस कंपनी के क्वार्टरली नंबर्स किस तरह के आ रहे हैं। तो ये एक आईटी सेक्टर की कंपनी है, मिड कैप कंपनी है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की कंपनी है, बहुत ही बढ़िया कंपनी निकल कर आ रही है और लोग इस पे बहुत ही बुलिश है। 100% money control users are recommending buying on this stock. तो ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। अब इस कंपनी का रेवेन्यू का डाटा देख लेते हैं कि लॉन्ग टर्म में ये जो कंपनी है रेवेन्यू का डाटा किस तरह का पेश कर रही है और इसका रेवेन्यू किस तरह ग्रो हो रहा है। क्योंकि यदि कोई कंपनी लॉन्ग टर्म में अच्छा ग्रोथ शो करती है तो आपको उस कंपनी में अच्छे रिटर्न्स मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। क्योंकि किसी भी स्टॉक में आप आंख बंद करके INVESTMENT ना करें, किसी के पहले फंडामेंटल जरूर चेक करें और फंडामेंटल्स में उसकी फाइनेंशियल ग्रोथ जरूर चेक करें और उस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न जरूर देखें। यदि म्यूचुअल फंड्स एंड जो आपके, अ, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस हैं वो किसी स्टॉक पे पैसा लगाते हैं, इसका भी मतलब एक पॉजिटिव होता है। और दूसरा उसमें आप टेक्निकल चेक कर सकते हो, यदि किसी कंपनी में बुलिश ट्रेंड बन रहा है तो ये भी एक पॉजिटिव इंडिकेशन है, उसके टेक्निकल मूविंग एवरेजेस पॉजिटिव दिख रहे हैं तो वो शॉर्ट टर्म में आपको अच्छे रिटर्न्स दे सकता है। तीसरा होता है उसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस। यदि किसी कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस भी अच्छी है तो वो ज़रूर आपको अच्छे रिटर्न्स देगी इन द कमिंग टाइम्स।
तो आइए सबसे पहले इसका रेवेन्यू का डाटा देख लेते हैं। पाँच साल का बहुत ही शानदार पैटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हो 2017 से लेके 21 तक कितना अच्छा शानदार पैटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और इस कंपनी का जो रेवेन्यू है कंटिन्यूसली ग्रो हो रहा है on year on year basis. 17 से बढ़ गया, 18 में फिर बढ़ गया, 19 में बढ़ गया, 20 में मैक्सिमम था और आप देख सकते हो 21 में जरूर यहाँ पे थोड़ी रिडक्शन देखने को मिली है। तो ओवरऑल इसकी जो ग्रोथ है रेवेन्यू की बहुत ही पॉजिटिव, बहुत ही इंटैक्ट है। यदि नेट प्रॉफिट का डाटा देखें तो यहाँ पे भी आपको पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिलेगी। और आप देख सकते हो 2017 में इसका जो नेट प्रॉफिट है 425 करोड़ था और 21 में ये बढ़ के 666 करोड़ हो गया है। बहुत ही बड़ी ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिली है इस कंपनी में। पहले यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंटिन्यूसली ग्रोथ हो रही थी, लेकिन 2021 में यहाँ पे इस कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ी रिड्यूस हुई है और मार्जिनली रिड्यूस हुई है। ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। यदि हम इस कंपनी का क्वार्टरली डाटा देखें तो क्वार्टरली बेसिस पे इस कंपनी के रिजल्ट्स किस तरह के आए हैं, ग्रोथ किस तरह की निकल कर आ रही है, तो यहाँ पे भी आपको पॉजिटिव डाटा देखने को मिल रहा है और बहुत ही लीनियर ग्रोथ देखने को मिल रही है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इस कंपनी का जो रेवेन्यू है कंटिन्यूस ग्रोथ हो रहा है, ग्रो हो रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो सितंबर ट्वेंटी से लेके और सितंबर ट्वेंटी वन तक इस कंपनी के नंबर्स हैं। तो आप देख सकते हो इस कंपनी के नंबर्स कंटिन्यूसली ग्रो हो रहे हैं। और यदि इस कंपनी का नेट प्रॉफिट का डाटा देखें तो यहाँ पे भी आपको पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल जाएगी, बढ़िया ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। और इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो आप देख सकते हो सितंबर ट्वेंटी से लेकर सितंबर ट्वेंटी वन तक कंटिन्यूसली ग्रो हो रहा है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे और एनुअल बेसिस पे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इस कंपनी का जो फाइनेंशियल डाटा है बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही हेल्दी है। इस कंपनी का बिजनेस भी एक्सपेंड हो रहा है और इसके फाइनेंशियल पैरामीटर्स भी इंप्रूव हो रहे हैं, रेवेन्यू, इनकम और इस कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो भी इंप्रूव हो रही है। अब यदि इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर्स के पास 74.15% स्टेक है, एफ I S का डाटा देखें 9.5% स्टेक है, डी I S का डाटा देखें तो 6.14% स्टेक निकल कर आ रहा है। पब्लिक का डाटा देखें तो 10.21% स्टेक है। बहुत ही मिक्स शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने को मिल रहा है। अब यदि इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग का ANALYSIS देखें तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड स्कीम्स की होल्डिंग रिड्यूस हो गई है, लेकिन एफ I S की होल्डिंग इंक्रीज हो गई है। तो ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। जो म्यूचुअल फंड स्कीम्स हैं वो इस स्टॉक में अपना स्टेक रिड्यूस कर रहे हैं, लेकिन एफ I S अपना स्टेक जो है वो कंटिन्यूसली इंक्रीज कर रहे हैं। ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। यदि इस कंपनी की परफॉर्मेंस जो है डिफरेंट पीएस के साथ कंपेयर करें तो इसकी price to book ratio is very very high. तो अभी थोड़ी इसकी जो वैल्यूएशन हैं थोड़ा हाई हैं, तो इसलिए आप इसमें लमसम INVESTMENT ना करके थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी बाई करते रहें। आर ओ ई परसेंट जो है वो 19.09% है। One year performance is excellent, that is 183.08%, तो बहुत ही अच्छी है। नेट प्रॉफिट हाईएस्ट है, net sales is also good. तो डेब्ट to equity ratio is nearly zero. तो आप देख सकते हो इसका जो, ये जो कंपनी है टोटली डेब्ट फ्री कंपनी है। तो एंड में हम आपको ये रिकमेंडेशन देना चाहेंगे, ये एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है।
और बहुत ही अच्छी कंपनी निकल कर आ रही है, अच्छे ग्रुप को बिलोंग करती है, इसकी पास्ट परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है। ये आपको आने वाले टाइम में मल्टी बैगर रिटर्न्स भी दे सकती है। तो इसके आप शॉर्ट टर्म की वॉलेटिलिटी से ना घबराएँ, जैसे ही इसमें कोई डिप आता है तो आप इसको और ऐड करें, क्योंकि जैसे ही ये रिकवर करेगा तो आपके रिटर्न जो है वो मैक्सिमम हो जाएँगे। तो इसलिए अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स को स्टिक करें और उनमें थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी बाई करते रहें, ऐड ऑन डिप्स करें, तो आने वाले टाइम में आपके जो रिटर्न्स हैं मैक्सिमम होंगे। सो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों एक चीज़ नोट करके चलना कि शॉर्ट टर्म में मार्केट जो है वो वॉलेटाइल हो सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में जो मार्केट है वो पॉजिटिव ही मूव करेगी। क्योंकि शॉर्ट टर्म में कई कारण हो सकते हैं, कई बार ऑपरेटर्स होते हैं वो मार्केट को ऑपरेट करते हैं, बड़े बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो सेलिंग करते हैं तो मार्केट डाउन आ जाती है। कोई नेगेटिव पॉइंट आता है, बॉर्डर की सिचुएशन पे नेगेटिव पॉइंट आता है, कोई बॉर्डर टेंशन हो जाती है या कोई वॉर लाइक सिचुएशन आ जाती है, कोई पेंडेमिक सिचुएशन आ जाती है, तो उससे मार्केट डाउन आ जाती है। लेकिन लॉन्ग टर्म में तो मार्केट पॉजिटिव ही जाएगी, क्योंकि हमारे देश की इकोनॉमी की इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, जीडीपी भी बढ़ेगी, तो ये जो सारे हैं पॉजिटिव इंडिकेशन ही है, मार्केट भी पॉजिटिव ही जाएगी, ये आप माइंड में रख के चलें।